सार का इंड का असोक थे असोक के ब्रक्ष पर छिपे अंजनी लाल देख जानकी की दसा दई अंगूठी डाल असोक एक महात्पून पौदा है और वाता वरण में प्रकास संस्लेशन की किरिया द्वारा प्राण वायू दिखेडता है एवं कारवन डई अक्साइड लेता है प्रकास संस्लेशन में क्रोड फिर और सूर के प्रकास की उपर्थिज में कारवन डई अक्साइड एवं जल आपस में क्रिया करके कारवो हार्डेट C6H12O6 एवं जल H2O एवं ऑक्सिजन बनाते हैं ऑक्सिजन पर्यावरन में मिल जाती है और पर्यावरन में मिल जाती है और पर्यावरन को सच बनाती है और कारवन डई अक्साइड गंदी के ऐसे ये लेते हैं प्रकार संसेजन क्रिया में इस प्रकार असोक एक महात्पूर पौदा है इसे बगीचों में और घर के सामने लगाना चाहिए ये बहुत ही महात्पूर पौदा है थे असोक के ब्रक्ष पर छिपे अंजनी लाल देख जानकी की दसा दई अंगूठी डाल ये पौदा सी सोवरन सिंग्यादा विंटर कालेज चंदपूरा बकेवा रिटावा उत्तर देश भारत में इस्थित है थे असोक के ब्रक्ष पर छिपे अंजनी लाल देख जानकी की दसा दई अंगूठी डाल थे असोक के ब्रक्ष पर छिपे अंजनी लाल देख जानकी की दसा दई अंगूठी डाल असोक का बानस्पतिक नाम सर का इंड़का है यह बहुती महात्पून पौदा है इसे बगीचों में लगाना चाहिए घर के सामने लगाना चाहिए असोक का पौदा यह प्रानवायू वाय मंडल में भिखेडता है प्रकास संसेशनक की यादवारा और वातावन से कारवन्डा जोक्षाट गंदी कहस लेता है इस प्रकार यह बहुती महात्पून पौदा है